देखिए दोस्तों, अभी जो है बिहार सरकार के द्वारा एक बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है। अपडेट ये है कि बिहार में जो कार्यालय परिचारी की भर्ती है, जो कि लंबे समय से आप सभी जानते हैं कि इसके लोग वेट कर रहे हैं। काफ़ी सारे लोगों ने जो है फॉर्म को भरा हुआ था, लेकिन उनका जो है सिलेक्शन नहीं हो पा रहा था। तो फाइनली जो है अभी उसका अपडेट आ चुका है कि आप जो है किस तरह से ऑनलाइन फॉर्म को भरेंगे और किस तरह से आपका सिलेक्शन होगा और पूरी तरह से जो है आपका परमानेंट जॉब होने वाला है। तो इस video में हम कवर करेंगे कि एक्चुअल में जो है किनको फॉर्म को भरना है, किस तरह से फॉर्म को भरना है, क्योंकि इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है देखेंगे तो वो भी शुरू कर दिया गया है। इकतीस जनवरी तक जो है फॉर्म को आपको भरना है। तो बताएंगे किस तरह से फॉर्म को भरना है और एक्चुअल में जो है कौन लोग फॉर्म को भर पाएंगे, इससे जुड़ी सभी जानकारी हमने इस video में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। तो अगर आप भी कार्यालय परिचारी के पदों पर भर्ती होना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत बड़ा अपडेट है। इस video को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखें। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं।
देखिए, सबसे पहले आपको बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के ऑफिशियल पोर्टल पे आना है, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, या फिर आप चाहें तो गूगल में सर्च भी कर सकते हैं ऑनलाइन BSSC dot com. यहाँ पे आएंगे तो नोटिस बोर्ड में आप देखेंगे ना, तो यहाँ पे जानकारी निकल के आ चुकी है कि 15 जनवरी 2024 को एक नोटिस जारी की गई है, जिसमें जो भी कार्यालय परिचारी के पदों पे भर्ती होने वाली है, इसकी यहाँ पे नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है और साथ ही साथ यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक भी यहाँ पे उपलब्ध करवा दिया गया है। फॉर्म को भरने से पहले आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं हैं और एक्चुअल में जो है कौन लोग फॉर्म को भर पाएंगे। तो उसको समझने के लिए हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपको लिंक दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो 15 जनवरी से इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो है शुरू किया गया है और 31 जनवरी 2024 तक जो है फॉर्म को आप भर सकते हैं। जहाँ पे रजिस्ट्रेशन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन भी खुल जाएगा, ठीक है, और बाकी यहाँ पे लॉगिन वगैरह वगैरह करके आप फॉर्म को भर सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसमें कौन लोग आवेदन करेंगे। तो आवेदन करने के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एक नोटिस जारी किया गया है जिसको आपको डाउनलोड करना है। इसी से क्लियर हो पाएगा कि कौन लोग यहाँ पे आवेदन करेंगे। अब इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से नोटिस आएगा, जो कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग यानी कि बीएसएससी के द्वारा 12 जनवरी 2024 को जारी किया गया है। इसमें आप देखेंगे ना तो कार्यालय परिचारी परिचारी विशिष्ट के पदों पर नियुक्ति के संबंधित ये नोटिस यहाँ पे जारी किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले समझने की कोशिश करिए कि ये जो है नए सिरे से भर्ती यहाँ पे नहीं हो रही है। बहुत पहले क्या हुआ था कि पटना जिला स्तर पे जो है परिचारी के पदों पे भर्ती निकाली गई थी। हम आज की बात नहीं कर रहे हैं दोस्तों, 2012 के पहले की बात कर रहे हैं और 2012 के बाद की भी कुछ भर्ती आई हुई है जिसमें काफ़ी सारे कैंडिडेट ने यहाँ पे आवेदन किया था। आवेदन करने के बाद क्या हुआ कि बाद में यहाँ पे कहा गया है कि नहीं, इसमें जो है सीधी भर्ती यानी कि बिना एग्जाम का भर्ती नहीं होगा, इसमें जो है बीएसएससी के द्वारा एग्जाम लिया जाएगा, उसके बाद ही यहाँ पे भर्ती होगा। तो उसके बाद क्या हुआ कि ये जो मामला है ना पटना हाई कोर्ट में चला गया और वहाँ पे देख सकते हैं कि कई सारे जो है केस यहाँ पे चले हुए हैं, जो केस नंबर यहाँ पे मेंशन किया गया आप यहाँ पे खुद देख सकते हैं।
लास्ट में यहाँ पे क्या हुआ कि आप देखेंगे ना तो अठारह बारह दो हज़ार उन्नीस को न्यायालय के द्वारा जो है न्यायाधीश यहाँ पे निकला, जिसमें कहा गया कि अब जो है जितने भी अनु अनुपालन हेतु, ठीक है, विभिन्न विभाग जिलों की परिचारी रिक्तियों की भरने हेतु जो निर्गत विज्ञापनों है ना, उसके आलोक में जो भी पूर्व में आवेदन किए हैं, जैसे कि 2012 के पहले या फिर 2012 के बाद जो भी लोग आवेदन समर्पित किए थे, वैसे सभी आवेदकों की वन टाइम मेजर के रूप में जो है बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित करके योग्य अभ्यर्थियों का सिलेक्शन किया जाएगा। समझ में आ गया? तो जिन्होंने 2012 के पहले या फिर 2012 के बाद जिन्होंने परिचारी के पदों पे ऑफलाइन ऑनलाइन जिसके भी माध्यम से अपना फॉर्म फिल किया हुआ है, उन सभी के लिए जो है अपडेट आया हुआ है, वो लोग जो है पुनः यहाँ पे बीएसएससी के माध्यम से अपना आवेदन करेंगे। यहाँ पे मैंने आपको क्लियर करके समझा दिया। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें और भी जानकारी देखेंगे तो ऑनलाइन का जो डेट है ना, इसमें भी मेंशन कर दिया गया है कि आपका जो ऑनलाइन होगा पंद्रह जनवरी से होगा और इकतीस जनवरी तक जो है फॉर्म को आप भर सकते हैं। अब मान लीजिए आप नए कैंडिडेट हैं, आपने 2012 से पहले या फिर 2012 के बाद कोई भी परिचारी की फॉर्म नहीं भरा था, तो आप यहाँ पे आवेदन करने के लिए आप इसके लिए योग्य नहीं है, नए सिरे से आपका बहाली नहीं किया जा रहा है। जो परिचारी की भर्ती आने वाली है चालीस हज़ार के समथिंग पदों पे, उसकी अभी कोई अपडेट नहीं है, अपडेट होगा तो आपको बता दी जाएगी। तो यही जानकारी निकल के आया हुआ है। बाकी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है, देख सकते हैं कि बारह बारह दो हज़ार बारह के पूर्व में जो भी लोग फॉर्म भरे थे वो जो है आठवीं पास पे भरे थे, ठीक है, तो उनका जो एग्जाम का स्तर होगा आठवां पास ही होगा। बाकी जो बारह बारह दो हज़ार बारह के बाद फॉर्म फिल किए हैं, मतलब कि विज्ञापन आया हुआ है, फॉर्म को फिल किए हैं, उनका जो शैक्षिक योग्यता था मैट्रिक पास पे था, मैट्रिक पास वो फॉर्म को फिल किए हैं और उनका जो परीक्षा का स्तर होगा मैट्रिक के बराबर ही होगा, ठीक है। इन, इस जानकारी को यहाँ पे मेंशन किया गया है। और उम्र सीमा की जो गणना है ना, वो कटअप डेट का निर्धारण एवं आरक्षण के संबंध में जिला द्वारा पूर्व में प्रकाशित विज्ञापन में जो निर्धारित आयु सीमा था उसके अनुसार, अर्थात उस समय इस संबंध में प्रवृत्त प्रावधान के अनुसार ही होगा जो कि नोटिफिकेशन में जारी किया गया था। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी जानकारी मैंने आपको क्लियर करके बता दी है। देख सकते हैं कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना के जो सचिव हैं उनके द्वारा इस नोटिस को जारी किया गया और बोला गया है कि आप अपना जानकारी जो है पुनः आवेदन कर सकते हैं बीएसएससी के माध्यम से। उसके बाद आपका एग्जाम होगा, एग्जाम होने के बाद एग्जाम के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। तो ये जो है नए कैंडिडेट के लिए नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। 2012 से पहले या फिर 2012 के बाद जिन्होंने परिचारी के पदों पर आवेदन किया था, ठीक है, कार्यालय परिचारी या फिर परिचारी विशिष्ट के पदों पर आवेदन किया था, उनका यहाँ पे पुनः आवेदन बीएसएससी के माध्यम से लिया जा रहा है। अब आप वैसे कैंडिडेट है तो आप यहाँ पे आकर अपना जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन के बटन पर क्लिक करेंगे।
तो आप यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट में ही आपसे पूछ रहा है, थोड़ा सा हम आपको जूम करके दिखाते हैं। देखिए फर्स्ट में ही आपसे पूछ रहा है कि आपने जो है कब फॉर्म फिल किया था पूर्व में, 2012 के बाद या फिर 2012 के पहले। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करने का मिलेगा बिफोर, देख सकते हैं कि बारह बारह दो हज़ार बारह या फिर बारह बारह दो हज़ार बारह के बाद। तो जो भी आपका कंडीशन होगा उसका सिलेक्शन करेंगे। और बाकी यहाँ पे आपने पटना जिला के लिए फॉर्म फिल किया है, क्योंकि पटना जिला के विभिन्न कार्यालय में कार्यालय परिचारी के पदों पर भर्ती निकाली गई थी। बाकी जानकारी भर के जो है आपको फॉर्म को भरना होगा। वैसे कैंडिडेट आप हैं जिन्होंने 2012 या फिर 2012 के बाद पूर्व में आवेदन किया था और उनको जो है ऑनलाइन आवेदन करना है, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। हम यहाँ पे एक अलग से video लाएंगे जिसमें आपको बता देंगे किस तरह से फॉर्म को भरना है।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है इससे जुड़ी जो भी जानकारी आया हुआ था मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी उपलब्ध करवा दिया हुआ है कि आपने पूर्व में आवेदन किया हुआ था और अभी तक आपका भर्ती नहीं हुआ, तो आप जो है यहाँ पे बीएसएससी के माध्यम से अपना फॉर्म को भर लीजिए। अगर आपने पूर्व में फॉर्म को भरा था तो क्या होगा कि बीएसएससी के माध्यम से आपका जो है यहाँ पे एग्जाम लिए जाएंगे और एग्जाम के बेसिस पे परिचारी कार्यालय परिचारी के पदों पे भर्ती प्रक्रिया कराई जाएगी। उम्मीद करते हैं कि आपको video अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिएगा और आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस video से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।